तो नमस्कार दोस्तों, चलिए ट्रेनिंग की एक और क्लास की शुरुआत करते हैं। इस समय सर्दियों का मौसम चल रहा है और सर्दियों के मौसम में अक्सर एक प्रॉब्लम आप देख रहे होंगे कि आपकी बकरी baccha Nahin De Pa रही है, या बहुत सारे भाइयों ने एक प्रॉब्लम फेस करी होगी। तो हमको कितनी देर तक वेट करना चाहिए, बकरी बच्चा देने की कोशिश कर रही है, कितनी देर तक वेट करना है और क्या-क्या प्रोसेस करनी है, कैसे हमको डिलीवरी करवानी है। ये टॉपिक बहुत अच्छा है और आपको इसके विषय में जानकारी होनी चाहिए। बहुत सारे भाई जो है हमारे परेशान हो जाते हैं, पहले से ही डॉक्टर बुला लेते हैं और डॉक्टर की वहां पे आवश्यकता नहीं होती है, फालतू के चार पाँच सौ रुपया दे देते हैं। वो जोर जबरदस्ती करके पहले बच्चा निकाल के धर देता है। हो सकता है वो पहले ब्याह जाए, आसानी से ब्याह जाए, लेकिन क्या होता है हम जल्दबाजी में डॉक्टर को बुला लेते हैं, या फिर कई बार ऐसा होता है बच्चेदानी का प्रॉपर मुंह ही नहीं खुला होता और हम जबरदस्ती इंजेक्शन लगवा के मुंह खोल के बच्चे डिलीवरी करवा लेते हैं। तो कैसे क्या प्रोसेस होनी चाहिए पूरा डिटेल से आज आप लोगों को बताऊंगा, पूरी क्लास दूंगा ट्रेनिंग की। और यदि आप लोग ए टू जेड जानकारी चाहते हो, ट्रेनिंग लेना चाहते हो, तो 15 फरवरी से बैच लेके आ रहा हूं। आप लोगों को बताया है, पहले भी बताया है, जुड़ना चाहते हो जुड़ सकते हो। एक हज़ार रुपये जो है उसकी फीस रखी है और ट्रेनिंग की मेरी जो क्लास है वो 15 फरवरी से क्लास चालू होने जा रही। ए टू जेड जानकारियां वहां पे आपको मिलेंगी, प्लस एक साल की आपको मेंबरशिप मिलेगी। एक साल जो भी समस्याएं आती हैं आप एक साल तक मुझसे पूछ सकते हो, फोन रिसीव करूंगा, सारी चीजें जो है मैं आप लोगों को बताऊंगा, ठीक है। बैक सपोर्ट दूंगा, एक साल का बैक सपोर्ट। आज मैं जो बात करने वाला हूं बकरी की डिलीवरी के बारे में बात करने वाला हूं। देखिए, जब भी आपकी बकरी ब्याने वाली होती है तो बकरी के थनों में प्रॉपर दूध आ जाता है। आपने देखा होगा, जो किसान पालते हैं उन्होंने देखा होगा। तो ये चीज डाउट तो मन से हटा दो। यदि पंद्रह दिन पहले बकरी ने कुछ दूध उतार दिया है तो ऐसा नहीं है कि बकरी उसी समय ब्याह जाएगी। जब प्रॉपर थन टाइट हो जाएंगे, बिल्कुल आपको ऐसा लगने लगेगा बकरी बच्चा देने वाली है। यदि इस तरह से थन टाइट हो जाते हैं तो आपको थोड़ा सा उसकी देखरेख बढ़ा देनी है। यदि शाम को काफी अडर दूध उतार लिया तो आपको रात में एक दो बार देखना है, कहीं ऐसा तो नहीं बकरी रात में बच्चा दे दे। एक प्रमुख निशानी होती है, एक दो दिन पहले से हल्का सा डिस्चार्ज करने लगती है, कुछ डिस्चार्ज आने लगता है, और ब्याने के <coughs> आठ दस घंटे पहले काफी डिस्चार्ज देखने को मिलेगा, पतला लिक्विड देखने को मिलने लगता है। और तीन चार घंटे पहले एक लंबा सा रेशा डालेगी।
ज्यादातर बकरियों में आपको देखने को मिलेगा मैल का एक लंबा सा रेशा आता है। बकरी बार बार बैठेगी, खड़ी होगी, बार बार पेशाब करेगी, ये लक्षण देखने को मिल जाते हैं। कुछ गुमसुम होगी, कुछ कराएगी और एकांत जगह ढूंढेगी। ये तो लक्षण हो गए ब्याने के। अंदर जाएगी, जहां पे काफी गंदगी होगी वहां पे पैरों से करेगी, उसके बाद वहां पे बैठेगी। अक्सर बकरियां ऐसी जगह ब्याने की कोशिश करती हैं जो जगह एकांत हो या कुछ गंदगी वाली हो। अब बकरी जहां पे बैठ गई वहां पे गंदगी वाली जगह है तो आपको बकरी को खड़ा करना है नहीं करना। जहां पे ब्याह रही है वहां पे सुकून से उसको ब्याह जाने देना है। बोरे का इंतजाम कर ही लेना है, जैसा मैंने ढेरों वीडियो में आप लोगों को जानकारी इसके बारे में दे दी है। यहां पे जो मैं बात करने वाला हूं, यदि बकरी ब्याह नहीं पा रही है तब आप क्या करोगे। बकरी सुबह से यदि गुमसुम हो गई है, टहल रही है, घूम रही है, जोर नहीं लगा रही। अब ये पॉइंट क्या है, जोर नहीं लगा रही। यदि बकरी जोर नहीं लगा रही तो बकरी अभी ब्याएगी नहीं, बिल्कुल परेशान नहीं होना है, आपको डॉक्टर को नहीं बुलाना है। यदि बकरी कोशिश कर रही है, जोर लगा रही है, कम से कम जोर कितनी देर, दो तीन घंटे से लगा रही, खूब तेज जोर लगाएगी, टेढ़ी होके लेट जाएगी। अक्सर बकरियां <coughs> लेट कर ही ब्याती हैं, टेढ़ी होकर लेट कर वो खूब तेज जोर लगाती है। जब खूब तेज जोर लगाएगी तो अक्सर पानी की थैली है इस तरह से बाहर आता है। कई बार ऐसा होता है कि बकरी काफी हद तक जोर लगाती है और ज्यादा बच्चा नहीं फंसा होता, ठीक है, लेकिन आपको जानकारी नहीं होती है, जोर लगाती रहती है, आप उसकी डिलीवरी में हेल्प नहीं करते हैं, तो उस समय आपको हेल्प करनी। कई बार क्या होता है, मेमने का गर्दन आ जाएगी, एक पैर ऐसे आएगा और एक आगे वा, ये वाला पैर जो है पीछे की तरफ रहता है, ऐसे रहता है, गर्दन पैर के ऊपर रहेगी और ये वाला पीछे की तरफ रहेगा। उस समय क्या रहता है, बकरी ब्याह नहीं पाती है, उसी समय आपको हेल्प करनी होती है। नहीं ब्याह पा रही है, काफी जोर लगा रही है, आपको क्या करना है, थोड़ा सा अपने हाथों को अच्छी तरह से सा, साफ कर लेना है, थोड़ा सा सरसों वरसों का तेल लगा सकते हो। इसके बाद हल्के से आपको उसको थोड़ा सा हेल्प करनी है, थोड़ा सा आपको खींचना है। खींचोगे तो ये थोड़ा कंधा फंसता है, बाकी निकल आता है। बहुत बार ऐसा होता है कि बकरियां जब दो बच्चा देती हैं या एक बच्चे में भी मैंने कई बार ऐसा देखा है कि एक पैर उसका आगे का पीछे की तरफ होता है, उस समय थोड़ी सी हेल्प करनी होती है। अब बकरी ब्याह रही है, दस से पंद्रह मिनट से जोर लगा रही है, अब ऐसा नहीं कि आप उसमें तुरंत डट जाओ, निकालने की कोशिश करना, ऐसा बिल्कुल भी नहीं करना। जब काफी समय आपको लग जाए, बकरी ऐसा लगे नहीं ब्याह रही है, सर उसका बाहर आ जाए और ये हाथ, ये आगे वाला पैर जो है उसका दिखने लगे और ना ब्याह पाए, उस समय करना है। मुंह बाहर आ जाता है यदि बकरी बैठी है, बहुत अधिक गंदगी है, थोड़ा सा यदि पानी आनी फूट गया, साफ सफाई कर देनी है, ताकि यदि वो सांस लेने लगा है तो सांस लेता रहे। यदि सिर्फ पैर दिख रहे हैं, दो पैर दिख रहे हैं और सर नहीं निकल पा रहा है, तो आपको थोड़ा सा हाथ डाल के जब ज्यादा देर जोर लगाए, कम से कम आधा घंटा एक घंटा हो गया जोर लगाते हुए नहीं भी आ पा रहे, तब आपको ये सारी प्रक्रियाएं करनी है।
कई बार ऐसा होता है सिर्फ सर बाहर आता है, दोनों पैर पीछे की तरफ हो जाते हैं, तो आपको थोड़ा सा उंगली डाल के इस तरह से सीधा करने की कोशिश करनी है, खुद करना है। करोगे तो सीखोगे, ये चीज समझ लो। यदि आप करने की कोशिश नहीं कर रहे हो, पहले से डर रहे हो कि हम डॉक्टर को बुला लें तो क्या हो पाएगा, बिल्कुल नहीं हो पाएगा। आपको वहां पे कोशिश करनी है, पहले खुद कोशिश करनी। अब ऐसी कोशिश भी नहीं करनी कि पूरा हाथ अंदर तक डाल दो और आपको पता नहीं है ए बी सी डी है। थोड़ा सा यदि थोड़ा सा फंसा हुआ है, थोड़ा है तो आप निकाल लोगे, ये इस चीज का है। यदि बहुत एड़े टेढ़े मेढ़े हो गए हैं, नहीं ब्याह पा रही है, कम से कम दो तीन घंटे का समय हो गया है, तब आपको डॉक्टर को बुला लेना है। उस समय आपको करवाना है डिलीवरी, डॉक्टर से करवा सकते हो। एक स्थिति ये होती है कि बकरी ब्याह नहीं पाती है, कई बार बकरी बहुत कमजोर होती है, तो कमजोर होने पर भी बकरी की डिलीवरी नॉर्मल नहीं हो पाती है, बकरी बहुत अधिक जोर नहीं लगा पाती। अब कमजोर बकरियों में आप क्या करोगे, यदि बकरी ताकत लगाते लगाते काफ़ी थक गई है तो आपको थोड़ा सा गुनगुना हल्दी डाल के या सौंठ डाल के इस तरह से थोड़ा सा दूध पिलाना है, ठीक है। उसके उससे क्या होगा, बकरी को एनर्जी मिल जाएगी <coughs> और बकरी की डिलीवरी हो जाएगी। तो इस चीज को आप लोग क्लियर हो गया होगा कि डिलीवरी कैसे करवाएं। कई बार ये जैसा मैंने बताया फंसा होता है और कई बार मैंने ऐसा करवाया है। तो ब्याने के बाद फिर सारी प्रक्रिया आप लोगों को पता ही है कैसे क्या करना है, हाँ वो सारा टॉपिक इतना ही था। जानकारी कैसी लगी आप लोग कमेंट करके बताइएगा। और यदि मेंबरशिप नहीं लिए हुए हैं, बहुत सारे लोग जो है मेंबरशिप लिए हुए हैं, लाभ ले रहे हैं, हाँ ओनली पाँच सौ रुपये में पूरे साल तक मैं आप लोगों को सिखाता हूँ। डायरेक्ट आप लोग पूछ सकते हो और बहुत सारे लोगों को लाभ भी हुआ है। चलिए एक भाई लोग को फ़ोन लगाते हैं। हाँ चूँकि अक्सर मैं दिखाता रहता हूँ बकरी पालन में कितना नुकसान होता है, हाँ क्योंकि सब लोगों को केवल फ़ायदा दिखाते हैं तो मैं नुकसान भी दिखाता हूँ। हेलो, नमस्कार भाई।
हाँ हाँ नमस्कार।
और और अल्ताफ भाई?
हाँ। हाँ बढ़िया है।
कुछ नहीं यार, वीडियो शूट कर रहे थे इसलिए आपके पास फ़ोन किया था।
नहीं नहीं बढ़िया है।
शूट कर लें?
हाँ कर लीजिए सर।
तो सबसे पहले चीज़ बताओ कितनी बकरी लाए थे?
सर लाए थे पैंतीस।
पैंतीस में आज की डेट में कितनी है?
चौदह है।
क्या क्या समस्याएं आई पूरी चीज़ बताओ।
वही पी पी आर था निमोनिया थी उसी से वो लो हो जा रहा था टेम्परेचर लो हो जा रहा था।
अच्छा, कहाँ से माल लाए थे
ये लाए थे वहाँ से क्या नाम इटावा से जसवंत नगर मार्केट से।
और किस महीने चालू किया था?
नवंबर में।
माल लाए, इसके बाद क्या समस्याएं दिखी थी बकरियों में? समस्या सबसे पहले क्या दिखी थी?
बस वही वही फीवर ज़्यादा है और सर्दी मतलब पीपीआर।
मतलब फीवर था, सर्दी थी, दस्त लग गए हैं, फिर डॉक्टर वगैरह बुलाया तो उससे कुछ लाभ मिल रहा था, नहीं मिल रहा था?
हाँ हाँ हाँ। हाँ बुलाए थे। नहीं सर कोई लाभ नहीं।
अब ये बताओ आज की डेट में कुछ लाभ है कि नहीं है?
है है लाभ है।
कुछ मतलब दस परसेंट का भी फ़ायदा मिला है मुझसे जुड़ने से कि नहीं?
ना हाँ हाँ मिला है सर मिला है।
हाँ, ऐसा तो नहीं है कि बिल्कुल अब मान लो आपका इतना लॉस हो गया तो पूरा तो हम रिकवरी नहीं करा सकते हैं, लेकिन हाँ दस बीस परसेंट तीस परसेंट जो भी है उसमें तो रिकवरी हो ही गया होगा।
नहीं नहीं सही है। हाँ हाँ कुछ है सर।
और ये बताओ जो बक, बकरियां कमज़ोर थी उनमें जो कह रहे थे उनका कुछ है? ठीक है।
हाँ हाँ बिल्कुल हाँ खा रही हैं।
अच्छा, बिल्कुल क्लियर बताओ, ऐसा नहीं है कि मैं वीडियो बना रहा हूँ तो हाँ मेरा ये रहता है ना कि बिल्कुल सच चीज़ सामने आए।
नहीं नहीं ठीक है नहीं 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 ठीक है ठीक है। नहीं सही है सर।
हाँ, तो आ, कुछ बकरियां जो टेम्परेचर लो की वजह से मरी भी थी।
हाँ हाँ मर गई।
अभी अभी किसी का टेम्परेचर लो जा रहा है, नहीं जा रहा है?
नहीं नहीं इस समय नहीं तो।
तो न्यूरोकाइंड का सिरप चला रहे होगे।
हाँ हाँ वही चला रहा है।
चलिए ठीक है, बेटर है। हाँ, बाकी अभी ये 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 एक चीज़ ये बताओ अल्ताफ भाई, लोन वोन लेके काम चालू किया था ना, लोगों को क्या सलाह देना चाहोगे, काम ऐसे चालू कर सकते हैं?
जी जी। हाँ हाँ सर। नहीं सर नहीं नहीं कर सकते हैं।
बहुत नुकसान होता है ना, बहुत
हाँ बहुत नुकसान होता है।
आ, मतलब यदि पहले से थोड़ा सा काम को सीख लिया जाए, इसके बाद ये सारा चीज़ किया जाए तो बेटर है ना।
हाँ वो भी अपने पैसे से लोन के भरोसे नहीं।
<laughs> चलिए, तो अभी तो अब तो कुछ अभी इस समय क्या कर रहे हो
है वही जो बची हैं उन्हीं वही कर रहे हैं कुछ जॉब वॉब खोज रहे हैं।
कुछ? अच्छा अच्छा, चलिए ये बताना था कि यार बहुत लोग क्या है सर्दियों में काम चालू कर देते हैं, नुकसान हो जाता है तुरंत। आपका कितना लगभग लॉस हो गया?
अरे सर दो लाख से ऊपर हो गया।
कितने की बकरी लाए थे?
सब लाए थे तीन साढ़े तीन लाख की।
साढ़े तीन लाख की लाए थे, हैं?
हाँ।
बरबरी लाए थे ना?
हाँ बरबरी जमुनापारी दोनों थे।
अच्छा, चलो जो भी है, चलो कुछ तो बच गया है, उसी को देखो।
ठीक हाँ हाँ।
अब अगली लोट इसी का जब आएगा, रिकवरी होगी तो कुछ बारह का आपका कवर होगा।
हाँ सही है।
चलिए ठीक है अल्ताफ भाई हैं।
ठीक है।
तो ये जो भाई हैं गोरखपुर से हैं, हाँ तीस पैंतीस बकरी जैसा इन्होंने बताया लेके आए थे, फार्म पे बीमारी आ गई, बहुत मर गई, बाद में हमसे जुड़े, जो भी हम रिकवरी करवा सकते थे दस बीस परसेंट वो करवाया। जुड़ने के बाद, हमसे जुड़ने के बाद भी बकरियों की दो चार बकरियों की मोर्टेलिटी हुई है। चूंकि इतना इलाज उनका हो चुका था, इतनी एनेमिक हो गई थी कि रिकवर नहीं हो रही थी। यदि पहले से जुड़े होते, पहले से जानकारी होती, पहले से जुड़े होते तो इतनी मोर्टेलिटी नहीं होती। क्योंकि कोई भी बकरी का यदि तीन चार पाँच दिन इलाज चला जाता है, दस दिन इलाज चला जाता है, बकरियां मरने लागू हो जाती हैं तो बकरी कमजोर हो जाती है। फिर आप किसी से भी इलाज करवाइएगा बहुत कम रिकवरी मिलती है। तो ये चीज क्लियर है। यदि आप लोग जुड़ना चाहते हो, इसीलिए कहता हूं यदि जुड़ना चाहते हो तो सिर्फ पाँच सौ रुपए, जो भी फार्म कर रहे हो या करने वाले हो, अभी शुरुआत नहीं किए हो तो ट्रेनिंग भी ले सकते हो। सिर्फ एक हजार है उसका, एक हजार इसलिए कि महीना डेढ़ महीना क्लास चलेगी। नंबर मेरा लेना चाहते हो तो डिस्प्ले पे लगा दूंगा, यहां पे भी लिख देता हूं nine eight six eight three seven seven one six seven. बहुत बेहतरीन क्लास दूंगा। और रही मेंबरशिप की बात, तो जितने भी लोग जुड़े हुए हैं सबकी कॉल रिसीव करता हूं, और रिसीव नहीं कर पाता तो बैक कॉल करता हूं। ऐसा नहीं है कि मैंने किसी से पाँच सौ, एक तो पाँच सौ की बहुत ज़्यादा वैल्यू नहीं है कि पाँच सौ रुपये ले लिए तो मैं हेल्प ना करता हूं, बिल्कुल करता हूं। जितने भी लोग हैं सभी लोग सेटिस्फाई हैं। और ये जो नंबर फोन आ रहा है मेंबरशिप लिए हुए हैं। बात करते हैं क्या समस्या है। हेलो,
हाँ नमस्ते सर।
नमस्कार, बताएं।
खस्सी है सर बारह के जी का।
हम्म
तापमान निन्यानबे दशमलव चार है।
हम्म
और ठीक से चारा नहीं खा रहा है और देखने में बहुत कमज़ोर कमज़ोर लग रहा है।
हम्म अच्छा, चारा कब से नहीं खा रहा है?
खाने का खा रहा है, बहुत कम खा रहा है।
खा रहा है, बहुत कम खा रहा है। ठीक है, मुझे व्हाट्सएप करो, अभी मैं बताता हूँ क्या करना है। ठीक है,
अच्छा।
ठीक।
अच्छा।
तो ये चीज़ें हैं, यदि आप लोग जुड़ना चाहते हो, सीखना चाहते हो कुछ तो जुड़ सकते हो। चलता हूं दोस्तों, मिलूंगा अगले वीडियो में, तब तक आप सभी लोगों से विदा लेते हैं। Bye bye, have good day, thank you.